प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचनमाला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
इस तरह से मंडली ने मुझे मिनिस्ट्री के लिए बुलाया, उसके लिए मैं मंडली का बहुत आभारी हूँ। पिछले कई हफ्तों से हम इस विषय का अध्ययन कर रहे हैं कि हम अपने व्यक्तिगत जीवन में प्रभु के वचन का अध्ययन कैसे कर सकते हैं। इस मामले में लोगों के बीच में जो गलतफहमी है वो मैं इसके पहले कई बार बता चुका हूँ कि गलतफहमी यह है कि पचासों प्रकार की कमेंट्रीज होनी चाहिए, बाइबल स्कूल जाना, ऐसा कुछ नहीं है। प्रभु ने अपना वचन अपने बच्चों के अध्ययन के लिए बनाया है। इस कारण प्रभु ने वचन को इस तरह से रखा है कि जिसको दूध की जरूरत है उसको दूध, जिसको अन्न की जरूरत है उसको अन्न, और जिसको उससे भी ज्यादा ठोस भोजन की जरूरत है उसको उससे भी ज्यादा ठोस भोजन मिल सकता है और मिलता है। जैसा मैंने पिछले कई हफ्तों में बार-बार मैंने जैसे आपको याद दिलाई थी, यदि आप गंभीरता से प्रभु के वचन का अध्ययन करना चाहते हैं तो बाइबल, डायरी और पेन से आरंभ कर सकते हैं और एक 95% अध्ययन के लिए बाइबल, पेन और डायरी के अलावा कुछ भी नहीं चाहिए। एक 5% यदि कुछ बात आपकी समझ में नहीं आती है तो फिलहाल उसको हटाकर रख दीजिए। इसका उदाहरण मैंने पिछले क्लास में आपको बताया था कि जो लोग मान-, मांसाहार करते हैं, यदि मांसाहार करते समय उसमें कोई हड्डी आ जाती है, उसमें कोई कांटा आ जाता है, तो वे लोग आहार करना बंद नहीं करते, बल्कि उन चीजों को हटाकर रख देते हैं और बाकी का स्वाद लेते हैं। इसी तरह से जब हम प्रभु के वचन का अध्ययन करते हैं तब हमें यह बात मन में याद रखनी चाहिए कि 5% चीजों के पीछे बाकी 95% चीजों को हम खो ना दें। पिछले हफ्ते मैंने बात आपको बताई थी कि प्रभु के वचन के अध्ययन के कई तरीके हैं, जिसमें एक तरीका यह है कि किसी एक पुस्तक को ले लें।
मैंने लेकिन उदाहरण के लिए यूहन्ना का शुभ संदेश दूसरा अध्याय आपके सामने रखा था। दूसरा यूहन्ना के दूसरे अध्याय में हम काना में जो विवाह हुआ था उस घटना को देखते हैं। और ये घटना मैंने इसलिए ली क्योंकि ये कुल मिलाकर ग्यारह पद हैं जिसमें इस कहानी का पूरा का पूरा वर्णन है और ग्यारह पदों का अध्ययन पचास पद या सौ पद की तुलना में अधिक आसान है। और पिछले हफ़्ते मैंने इसके उदाहरण देना शुरू किया था कि हम स्वयं अध्ययन कैसे करें। जैसा मैंने पिछले हफ़्ते बताया, फिर से मैं दोहरा रहा हूँ जिससे कि कोई नया आया हो तो वो इस बात को याद रखे। प्रभु के वचन से एक घटना ले लीजिए या प्रभु के वचन से एक पैराग्राफ ले लीजिए। पैराग्राफ इसलिए कि जिन लोगों ने पवित्र बाइबल को पैराग्राफ में बांटा है, उन्होंने सालों प्रभु के वचन को पढ़कर बहुत अधिक अनुभव के आधार पर प्रभु के वचन को अध्यायों में और पदों में और पैराग्राफ में बांटा है। ये ओरिजिनली बाइबल में नहीं थे, हमारी सुविधा के लिए बांटे गए हैं। तो अधिकतर जो बाइबल्स आपके हाथ में आते हैं उसमें जो पैराग्राफ डिवीज़न है वो बहुत सोच समझ के द्वारा बनाए गए हैं, इसलिए शुरू शुरू में उसी का फ़ायदा लेना बेहतर है। तो प्रभु के वचन से जैसे गलातियों की पत्री है, अध्ययन के आरंभ में मैं यही सुझाव दूँगा कि इस तरह की किसी पुस्तक को ही लें, जैसे गलातियों की पत्री ले ली या याकूब की पत्री ले ली और उसमें एक पैराग्राफ लेकर अध्ययन शुरू करें। लेकिन उदाहरण देने के लिए मैंने यूहन्ना दूसरे अध्याय के एक से लेकर ग्यारह पद इसलिए लिया कि उसमें जो चरित्र कहानी दी गई है उसे हम सब जानते हैं। प्रभु यीशु अपनी माँ और अपने शायद कुछ रिश्तेदार और अपने चेलों के साथ वहाँ विवाह पर गए थे। विवाह में वहाँ पर अंगूरी शरबत, जैसे आज हम यहाँ पर शरबत पिलाते हैं या पानी पिलाते हैं, उस समय यहूदी विवाहों में अंगूरी शरबत का प्रचलन था और हर व्यक्ति पर्याप्त अंगूरी शरबत का इंतज़ाम करता था। लेकिन हर तरह से इंतज़ाम होने के बावजूद उस घर में अंगूरी शरबत की कमी पड़ गई। अंगूरी शरबत की जब कमी पड़ गई तो घर में नेचुरली बड़ा हड़कंप मच गया होगा, खासकर स्त्रियों के बीच में कि अब क्या होगा।
पुरुषों के बीच में भी जो लोग भोजन को मैनेज कर रहे थे कि अब क्या होगा। जब प्रभु यीशु की माँ ने इस बात को देखा, क्योंकि ये लोग रिश्ते में थे, ऐसा जब अपन पढ़ते हैं तब उससे स्पष्ट होता है। प्रभु की माँ ने जैसे ही ये घटना देखी तो उन्होंने जाकर प्रभु से कहा कि उनके पास दाखरस नहीं बचा है। उसके बाद वो चली जाती है और फिर प्रभु यीशु ने दासों को जो आज्ञा दी वो हम देखते हैं और किस तरह से प्रभु ने जल को अंगूरी शरबत या दाखरस में कन्वर्ट के ये घटना देखते हैं। इस घटना को स्टडी करने के लिए मैंने कुछ प्रश्न आपके सामने रखे थे। प्रश्न कई हैं जिनमें से दो प्रश्न मैंने पिछले हफ़्ते आपको दिए थे। पहला प्रश्न यह है कि ये जो चरित्र कथा है, इसमें कोई शाश्वत सत्य हम देख सकते हैं क्या? एक या एक से अधिक शाश्वत सत्य देख सकते हैं क्या? कोई भी व्यक्ति जो प्रभु के वचन से थोड़ा भी परिचित है, वो व्यक्ति एकदम से समझ सकता है कि इसमें एक बहुत बड़ा शाश्वत सच छुपा हुआ है और वो शाश्वत सत्य यह है कि यदि हम अपनी जरूरतें प्रभु के हाथ में दे दें तो प्रभु उसके लिए हल निकालेंगे। जैसा मैंने आपसे कहा, पहले तो ये प्रश्न पूछिए और जब उसका उत्तर मिल जाता है, इसको अपनी डायरी में नोट कर लीजिए। दूसरा प्रश्न जो इसी हिस्से को, इन ग्यारह पदों को पढ़ते हैं, जब हम उसको पढ़ते हैं तो दूसरा प्रश्न जो हमको पूछना है वो ये है कि कोई व्यावहारिक सत्य इस भाग में हम पढ़ते हैं क्या? तो इस भाग को जब हम पढ़ते हैं तो इसके अंदर तो बहुत सारे व्यावहारिक सत्य, प्रैक्टिकल और एक्सपीरियंशियल ट्रूथ्स छुपे हुए हैं, जिसमें से एक या दो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। जिसमें पहला व्यावहारिक सत्य यह है कि दुनियावी बातों में कोई भी कितना भी बुद्धिमान व्यक्ति हो, वो कितनी भी तैयारी कर ले, लेकिन कई बार समस्या आ ही जाती है। ये एक बहुत बड़ा व्यावहारिक सत्य है। उसके साथ साथ एक और व्यावहारिक सत्य जुड़ा हुआ है, और वो ये है कि जीवन में जब हम किसी जरूरत से आमने सामने आते हैं, तब परमेश्वर की संतान होने के कारण यह हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि सबसे पहले हम अपनी परेशानी परमेश्वर के पास पहुंचाएँ, और जब परमेश्वर के पास पहुंचाएँगे तब परमेश्वर उसका हल निकालेंगे। कैसे निकालेंगे ये हम नहीं जानते। और हमारी परेशानी परमेश्वर के सामने रखने से पहले परमेश्वर उसका हल कैसे निकालेंगे ये सोचना हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है। हमारी ज़िम्मेदारी यह है कि हम ये समझें कि परमेश्वर उसका हल निकालेंगे। परमेश्वर के पास उसे पहुँचाने के बाद हम इंतज़ार करें कि परमेश्वर उसका हल कैसे निकालेंगे। इस बीच हमको जो करना है वो हम करते रहें। इस घटना में हम देखते हैं कि जैसे ही उस घर में अंगूरी शरबत की कमी हुई, उन्होंने ये बात प्रभु की मां ने जाके ये बात प्रभु को बता दी। प्रभु की मां ने वहाँ जो जो नौकर थे उनसे कहा कि वो तुमसे जो भी कहें वैसा ही करना। ये एक और व्यावहारिक सत्य है। जब हमारी जरूरत हम प्रभु के पास पहुँचा देते हैं तो उसके बाद हाथ पे हाथ रख के बैठना नहीं है, बल्कि प्रभु हमको जो निर्देश देते हैं या जो गाइडेंस देते हैं, मार्ग दिखाते हैं, उसके अनुसार हमको करना भी है। यहाँ हम एक चीज और भी देखते हैं, और वो ये है कि प्रभु की मां ने जाकर वहाँ जो जरूरत थी उसको एक वाक्य में बताया, पचास वाक्य में नहीं। ये मेरे और आपके प्रार्थना जीवन से संबंधित एक बात है, क्योंकि हम ब्रदरन लोगों को कई प्रकार के रोग हैं, जिनमें से एक है प्रार्थना रोग। एक वाक्य जो एक जरूरत जो प्रभु से एक वाक्य में कहा जाता है, उसको जब तक पचास वाक्यों में नहीं बोलते तब तक हमको संतोष नहीं होता है। इस बात को याद रखें कि इसके द्वारा हम प्रभु का अपमान कर रहे हैं। प्रभु यीशु ने स्वयं कहा था कि फरीसियों के समान बकबक मत करना, क्योंकि वो लोग सोचते हैं कि बहुत बोले जाने से उनकी सुनी जाएगी। तो यदि हम में से कोई व्यक्ति ऐसा है जो इस रोग से ग्रस्त है, तो यहाँ पर प्रभु की माँ का जो नमूना है उसके आधार पर हम अपनी डायरी में इस बात को नोट कर लें कि प्रभु सर्वे सर्वा हैं, सर्वज्ञानी हैं।
और इस कारण प्रभु सब कुछ जानते हैं। हमारी ज़िम्मेदारी प्रभु के बच्चे होने के कारण, प्रभु की अज्ञानता के कारण नहीं, प्रभु के बच्चे होने के कारण हमारी ज़िम्मेदारी है कि जो भी ज़रूरत है वो ले जाकर प्रभु के समक्ष रखें। तो ये दो प्रश्न मैं पिछले हफ़्ते आपको बता चुका हूँ। पहली बात, कोई शाश्वत सत्य इसमें छुपा हुआ है क्या? दूसरी बात, कोई व्यावहारिक सत्य इसमें छुपा हुआ है क्या? एक तीसरा प्रश्न जो हमें अपने आप से पूछना चाहिए, कोई भी प्रभु के वचन से कोई भी भाग पढ़ने के बाद तीसरा प्रश्न जो हमें पूछना चाहिए वो ये है कि इस भाग में किसी तरह का कोई प्रबोधन, कोई एग्जॉर्टेशन देखते हैं क्या? मैं एक आगे बढ़ने से पहले एक बात बता दूँ, हर प्रभु के वचन के हर हिस्से में शाश्वत सत्य नहीं होते हैं, हर हिस्से में व्यावहारिक बातें नहीं होती हैं, हर हिस्से में एग्जॉर्टेशन या प्रबोधन नहीं होता है। लेकिन हम ये सारे प्रश्न इसलिए पूछते हैं कि जिस जिस पैसेज से हमको जो जो मिल जाता है उसको हम बटोर लें। जिस तरह से प्रभु ने मन्ना की व्यवस्था की, लेकिन हर व्यक्ति को ये ज़िम्मेदारी दी कि अपने हिस्से का वो स्वयं जाकर बटोरे। उसी तरह से प्रभु ने जब अपना वचन हमको दिया है, तब ये प्रभु की इच्छा है कि हम में से हर व्यक्ति अपनी ज़रूरत के अनुसार प्रभु के वचन से आत्मिक सच्चाइयों को बटोरे। तो हम ये जो प्रश्न पूछते हैं, ये जो भाग मैंने पढ़ा है उसमें कोई शाश्वत सत्य है क्या? ये भाग जो मैंने पढ़ा उसमें कोई व्यावहारिक सत्य है क्या? ये भाग जो मैंने पढ़ा उसमें कोई प्रबोधन है क्या? ये सारे प्रश्न हमको पूछने हैं। हो सकता है किसी एक पैराग्राफ में ये सब मिल जाएँ, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि किसी एक पैराग्राफ में इनमें से दो तीन ही मिले। सवाल इस बात का नहीं है कि कितना मिलते हैं, सवाल इस बात का है कि हम प्रभु के वचन से जो प्रकाश पवित्र आत्मा हमको देने को तैयार है, वो जिन लोगों ने मन्ना बटोरा था उसी प्रकार अपनी ज़रूरत के हिसाब से बटोरने के लिए तैयार हैं या नहीं। यहाँ आगे बढ़ने से पहले एक दो बातें मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ।
ब्रदरन सारी दुनिया में एक बहुत छोटी सी कम्युनिटी है। इवन भारतीय समाज में बहुत सारे डिनोमिनेशंस जो है उनके बीच में ब्रदरन एक बहुत छोटी कम्युनिटी है। लेकिन एक छोटी सी कम्युनिटी होने के बावजूद इस छोटी कम्युनिटी का प्रभाव मसीही जगत में बहुत अधिक है। क्यों है, ये हमें सोचना चाहिए। इसका मूल कारण यह है कि जब से ये मूवमेंट, जब से लोगों ने ट्रेडिशनल चर्चेस को छोड़कर नए नियम में जिस तरह से कहा गया है उस तरह से एक साथ एकत्रित होना शुरू किया, और जब से लोगों ने बिलीवर्स बैप्टिज्म, विश्वासियों के बपतिस्मे को जोर देना शुरू किया, और जब से लोगों ने हर विश्वासी एक पुरोहित है इस पर जोर देना शुरू किया, तो उसके साथ-साथ हमारे बीच में कई प्रकार के बदलाव आए, जिसमें एक बहुत बड़ा बदलाव यह था कि हर व्यक्ति प्रभु के वचन का अध्ययन करे। आजकल कई बार जो मेनलैंड चर्चेस में संडे को यदि आप देखें तो कुछ लोग बाइबल अपने साथ लेकर जाते हुए नजर आएँगे। आज से 20 साल पहले स्थिति नहीं थी। लेकिन ब्रदरन असेंबलीज की एक विशेषता मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि लगभग 1960 के बाद से किसी भी ब्रदरन असेंबली में आप चले जाएं तो लगभग हर अडल्ट अपने साथ एक बाइबल लेके चर्च में आता है। 60 से पहले की स्थिति ऐसी नहीं थी, क्योंकि 1960 से पहले आ, हिंदुस्तान में बाइबल सुलभ नहीं थे और बाइबल बहुत भारी हुआ करते थे। मेरे परदादा के जमाने में स्थिति ये थी कि वो बाइबल को बाकायदे कपड़े में लपेट कर, वो इतना भारी होता था कि ऐसा करना जरूरी था, एक कपड़े में लपेट कर कंधे पर रख कर, यों कंधे पर रख के ले जाते थे। घर से यदि चार चार पांच पांच किलोमीटर दूर चर्च है तो इस कंधे पर रखा, बाइबल को यूँ पकड़े रहे, कुछ दूर जाने के बाद उसको शिफ्ट किया। इतने भारी भारी बाइबल्स हुआ करते थे किसी जमाने में, और महँगे भी हुआ करते थे, बेहद महँगे हुआ करते थे। लेकिन 1960 के आसपास धीरे धीरे बाइबल सस्ते होने लगे, लेकिन फिर भी इतने महँगे थे कि मुझे पापा ने पहली बाइबल मुझे उन्होंने दिलवाई 1968 के आसपास।
जब मैंने रोककर उनसे विनती की कि मुझे एक बाइबल दिला दीजिए, तो पापा ने ये बात कही कि बहुत महँगा है बेटा। और फिर देव योग से किसी ने एक क्रिश्चियन बुक शॉप का कूपन उन्हें दिया, तो वो कूपन उन्होंने मुझे दे दिया, बोला जाके बाइबल खरीद लो। इस तरह से मैंने पहली बाइबल खरीदी। लेकिन जो नौकरीशुदा लोग थे वो लोग 1960 से बाइबल लेकर चर्चेस में आने लगे। क्यों आने लगे? क्यों? ब्रदरन मंडलियों में लोगों की आदत थी कि हर व्यक्ति बाइबल लेकर जाता है, पुरुष और स्त्री। और एक उन्नीस सौ पैंसठ सत्तर के आसपास पुरुष, स्त्री और बच्चे भी अपनी अपनी बाइबल लेकर जाने लगे, क्योंकि शुरू से ही हमने इस बात पर जोर दिया कि हर व्यक्ति प्रभु के वचन का अध्ययन करे। हर व्यक्ति एक पुरोहित है, प्रभु यीशु में याजक है। हर व्यक्ति प्रभु के वचन का अध्ययन करे। और बहुत सारी मंडलियों में इस बात के लिए प्रोत्साहन दिया जाता है कि युवा लोग प्रभु के वचन को पढ़कर मंडली में खड़े होकर कम से कम कुछ नहीं, आप बोल नहीं पाते कोई बात नहीं है, कम से कम संडे के दिन प्रभु भोज से पहले कम से कम प्रभु के वचन से एक पैराग्राफ पढ़ें। तो इस तरह से जो ट्रेनिंग दी गई थी, इसके कारण ब्रदरन मंडलियों में शुरू से प्रभु के वचन को पढ़ने की लोगों को आदत पड़ गई है। 1970-80 के आसपास ये आदत हमारे बीच में से लुप्त होने लगी थी। लोग बाइबल लेके चर्च में आते थे, लेकिन गंभीर रूप से बाइबल पढ़ने की आदत लगभग लुप्त हो गई थी। अब वो आदत फिर से वापस आने लगी है और मुझे इस बात की बहुत खुशी है। और मुझे ये उम्मीद है कि आज जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं वे उस कैटेगरी में हैं जो प्रभु के वचन के अध्ययन को गंभीरता से लेते हैं। इस कारण जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, मेरा अनुरोध है, मेरे प्रिय भाई, मेरी प्रिय बहन, मेरे प्रिय बच्चे, मेरी प्रिय बच्ची, एक डायरी कोई बहुत बड़ी तोप नहीं है, बहुत आसान बात है। प्रभु के वचन से हम जो पढ़ते हैं उसमें से जो प्रकाश मिलता है उसको मन्ना के समान बटोरने की आदत डाल लें, कल को वो बहुत मदद करेगा। तो पहला प्रश्न जो हमें पूछना है कि इस भाग में कोई शाश्वत सत्य है क्या? दूसरा प्रश्न जो हमें पूछना है, इस भाग में कोई व्यावहारिक सत्य है क्या? तीसरा प्रश्न जो हमें पूछना है वो ये है कि इसमें कोई प्रबोधन है क्या? है तो उसको नोट कर ले, कर लें। चौथा प्रश्न जो हमें पूछना है वो ये है कि इस भाग में कोई चेतावनी देखते हैं क्या?
ऐसे बहुत सारे प्रभु के भाग हैं जिसमें हम चेतावनी देखते हैं। भजन पहला अध्याय एक और दो पद को पढ़ते हैं तो सिर्फ़ चेतावनी ही चेतावनी से वो स्टार्ट होता है। उसके बाद प्रबोधन देता है कि रात दिन वो प्रभु के वचन से खुश होता है। नोट कीजिए, डायरी में नोट कीजिए। आप कहेंगे, ब्रदर, क्या ज़रूरत है डायरी में नोट करने की? नीति वचन में कहा गया है कि जो आलसी है उसके पास पचास बहाने हैं और हर बहाना एक से एक सुनने में बड़ा अच्छा लगता है। यदि ये आपके मन में आया और ब्रदर ये सब मन डायरी में लिखने की क्या ज़रूरत है, मन में रख लेंगे, तो मैं दो बात याद दिलाना चाहता हूँ। नंबर वन, मसीही जगत में आत्मिक जीवन में आलसियों का कोई काम नहीं है। मसीही जीवन ना तो आलसियों के लिए है, ना कामचोरों के लिए है, ना कायरों के लिए है। प्रभु का वचन बार बार याद दिलाता है, इफिसियों याद दिलाता है कि सारे आत्मिक हथियार बाँध लो। हथियार कौन बांधता है? जो हिम्मती है। तो इस कारण यदि आप ये बहाना बनाते हैं, ब्रदर मैं तो उसे मन में रख लेता हूँ, तो मैं आपको यकीन से याद दिलाना चाहता हूँ मेरे प्रिय भाई, आप आलस का सहारा ले रहे हैं। दूसरी बात, आपको लगता है कि ये बात मैं मन में रखूँगा, लेकिन ऐसा नहीं है। वैज्ञानिक अनुसंधानों से ये बात स्पष्ट हो चुकी है कि हम जो कुछ पढ़ते हैं, जो कुछ देखते हैं और जो कुछ सुनते हैं, उनमें से लगभग पंचानवे प्रतिशत बातें 24 घंटे के अंदर हम भूल जाते हैं। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। ये एक नहीं, सैकड़ों अनुसंधानों से स्पष्ट हो चुका है कि हम जो देखते हैं, सुनते हैं और पढ़ते हैं, उनमें से पंचानवे प्रतिशत बातें 24 घंटे के अंदर भूल जाते हैं। जिसका मतलब यह हुआ कि यदि आप मन में रखने की कोशिश करते हैं तो पंचानवे प्रतिशत बातें 24 घंटे में आप भूल जाएँगे। और इस कारण मेरा आपसे अनुरोध है, आलसी ना बने। दूसरी बात, आपको पवित्र आत्मा ने जो प्रकाश दिया है उस प्रकाश को नष्ट ना होने दें। हो सकता है आप एक काउंटर क्वेश्चन पूछें, ब्रदर उसको लिखने से क्या होने जाना है? तो मैं आपसे एक काउंटर क्वेश्चन पूछता हूँ, अरे आत्मिक जीवन में फलने फूलने की क्या जरूरत है, उद्धार हो गया, अब आराम से जीवन बिताओ।
आप कहेंगे, अरे नहीं ब्रदर, ऐसा नहीं है। आत्मिक जीवन में लापरवाही सही नहीं है, क्योंकि प्रभु का वचन याद दिलाता है कि हमको एक दिन हिसाब देना पड़ेगा। एग्जैक्टली, एक दिन हिसाब देना पड़ेगा। और यदि एक दिन हिसाब देना पड़ेगा तो उसके लिए तैयारी कब करेंगे? पृथ्वी छोड़ जाने के बाद तैयारी करेंगे क्या? तैयारी तो आज करनी है। और हमारे आत्मिक जीवन में जो भी तैयारी हम करते हैं उसका आरंभ, उसकी पहली सीढ़ी तो प्रभु के वचन का अध्ययन और ध्यान और मनन है। तो इस कारण लापरवाही ना करें, इन बातों को नोट करते चले जाएँगे। हो सकता है आप फिर पूछें कि ब्रदर उससे कुछ फायदा होगा? बहुत फायदा होगा, बहुत फायदा होगा। जो प्रकाश आपको मिलता है उसको आप नोट करते चले जाएँगे तो शुरू शुरू में आपको लगेगा कि इतनी मेहनत से क्या है, लेकिन एक समय जब बीत जाएगा तब आपको अचानक लगेगा कि बाप रे, पिछले दिनों में मैंने जो नोट किया है मैं उसको दोबारा ओपन करके देखता हूँ तो उसमें से कितना प्रकाश मिल जाता है, कितना कुछ मिल जाता है। खासकर आप में से जो लोग चर्चेस में जिनके ऊपर टीचिंग की जिम्मेदारी है, प्रभु का वचन देने की जिम्मेदारी है, प्रबोधन देने की जिम्मेदारी है, उनको मैं याद दिलाना चाहता हूँ। मैं एक प्रचारक हूँ, एक ट्रैवलिंग प्रचारक हूँ, और अक्सर ट्रैवलिंग के दौरान मुझे मन में बहुत दुख पहुँचाने वाली एक घटना मैं देखता आया हूँ। जैसे किसी कन्वेंशन में गए तो वहाँ पहुँचते ही अन्य जो वक्ता हैं उनसे मुलाकात होती है। आपस में हम लोग जब बैठते हैं तो सभी लोग खुलकर बात करते हैं, खासकर जो स्पीकर्स हैं प्राइवेटली जब बैठते हैं तो खुल के बात होती है। तो अक्सर ऐसा होता है कि उनमें से कोई ना कोई पूछ लेता है कि भाइयों आप लोग किन-किन विषयों पर संदेश देंगे। और हर बार ऐसा होता है कि यदि हम पाँच स्पीकर्स हैं तो उनमें से कम से कम एक ये जवाब देता है कि मैं जरा देख लूँ कि तुम लोग क्या बोल रहे हो, उसके बाद मैं डिसाइड करूँगा, या सोच रहा हूँ, या सोचने दीजिए, लेट मी थिंक। ये देखकर सिर पीटने की इच्छा होती है, इसलिए कि प्रभु का वचन पुलपित से सुनाना एक आत्मिक युद्ध है। जो आसमानी ताकतें हैं, इफिसियों में जो कहा गया है, उन आसमानी ताकतों के विरुद्ध युद्ध करने के लिए आप आए हैं। पुलपित से प्रभु के वचन को परोसने के लिए आए और आपको ही नहीं मालूम है कि आप क्या बताने जा रहे हैं।
इनमें से कई लोगों से जब बातचीत होती है, तब एक बात जो स्पष्ट हुई है वो ये है, हाँ मुझे जरा सोचने दो, देखने दो, ये भाई लोग प्रभु के वचन का गंभीरता से अध्ययन नहीं करते, ना तो गंभीरता से करते हैं ना हल्के से करते हैं। प्रचारक हैं, कहीं जाके प्रचार कर लिया, वहाँ से जो भी लूट मिलनी है उसको ले लिया, सलाम करके चल दिए, लेकिन अपने प्रभु से जो बुलाहट मिली है उसको गंभीरता से नहीं लेते हैं। तो आज जितने लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, मैंने नोट किया कि इसमें कई लोग प्रचारक हैं, कई ऐसे हैं जो चर्चेस वगैरह में क्लास लेते हैं। उनसे मेरा अनुरोध है, मेरे प्रिय भाई, प्रभु के वचन का गंभीर अध्ययन आरंभ कीजिए, डायरी में नोट करना शुरू कीजिए। कल यदि आपको एक महीने में पाँच संदेश देने हों तो जिस डायरी में पवित्र आत्मा से मिले हुए प्रकाश को आप नोट किया है उसमें पचास विषय निकल आएँगे और आप बड़े आराम से हर जगह उस अवसर के लिए अवसरोचित संदेश दे सकेंगे। संदेश की कोई कमी नहीं होगी। तो जो अगला प्रश्न, मैं प्रैक्टिकल बातें बीच-बीच में इसलिए बताता जा रहा हूँ जिससे कि सिद्धांत के साथ-साथ इसको व्यवहार में लाने के लिए भी प्रोत्साहन मिलता जाए। पहला प्रश्न, कोई शाश्वत सत्य है क्या? दूसरा प्रश्न, हमारे व्यावहारिक जीवन से संबंधित कोई सत्य है क्या? तीसरा प्रश्न, इस भाग में कोई प्रबोधन है क्या? चौथा सत्य, इस भाग में कोई चेतावनी है क्या? ये जितने प्रश्न मैंने अभी तक पूछे हैं, ये सब काना में जो विवाह है उसमें हम देखते हैं। यदि मैं पूछूँ इसमें कोई चेतावनी है क्या, तो चेतावनी है। प्रभु की मां ने जाके नौकरों को ये बात बता दी थी कि जैसा वो कहें वैसा ही करना। और माता श्री ने जिस टोन में कहा था उसका अनुमान हमें इस बात से हो सकता है कि जब प्रभु ने उनसे कहा कि वे बड़े बड़े जो हौद है उसको भर दो, तो प्रभु का वचन एक्स्ट्रा एक वाक्य वहाँ जोड़ता है। सी जनरली टैंक भरते हैं तो लोग उसमें एक चार इंच पाँच इंच जगह ऊपर से खाली छोड़ देते हैं। इस कारण यदि आप यूहन्ना दूसरा अध्याय खोलेंगे तो वहाँ लिखा हुआ है सातवें पद में, यीशु ने उनसे कहा ये जो हौद है, जो टैंक है, उनमें पानी भर दो। उन्होंने मुंह मुँह भर दिया।
तो इससे एक बात स्पष्ट है कि प्रभु की माता श्री जो है, उन्होंने चेतावनी दी होगी उनको, इसीलिए उन्होंने ऐसा कहा, ऐसा किया। और प्रभु का वचन जब इसको इसको एक्स्ट्रा बोलने की क्या ज़रूरत थी? प्रभु के वचन में इतना बोल सकते थे कि उन्होंने भर दिया, मुँह मुँह भर दिया। ऐसा प्रभु का वचन क्यों याद दिलाता है? क्योंकि उन्होंने किया। इससे हम क्या सीखते हैं? वो ये कि प्रभु जब हमको कोई आज्ञा देते हैं तो आधे अधूरे मन से ना करें, आधा अधूरा ना करें। जो जो कर, या तो प्रभु से दूर रहें और सजा पालें, जो कि बहुत भयानक बात है, और यदि कर ही रहे हैं तो पूरा पूरा करें, क्योंकि आधा अधूरा करना और ना करना दोनों एक ही बात है, खासकर प्रभु की उपस्थिति में। तो चेतावनी है यहाँ की जब प्रभु हमसे कुछ करने को बोलते हैं तो आधा अधूरा ना करें, उसको पूरा पूरा करें। उसके बाद हम आ, और आगे देखें, जब प्रभु के वचन से इतने सारे प्रश्न जब हम पूछ लेते हैं और इन सब का उत्तर लिख लेते हैं, फिर क्या करना है? ये एक अच्छा प्रश्न है। इस तरह से प्रभु के वचन को नियमित रूप से जब हम पढ़ते जाएँगे और उसका उत्तर लिखते चले जाएँगे तो कुछ समय के बाद ये स्थिति आएगी जब हमने जो कुछ लिखा है उसमें से बहुत सारी चीजें अचानक जब हम अगली बार उसी हिस्से को पढ़ेंगे, दे विल जंप आउट. इतना ही नहीं, जब हम इस तरह का अध्ययन प्रभु के वचन से आरंभ करते हैं तो एक हिस्से का जब अध्ययन हो जाता है, दूसरे का हो जाता है, चार छह हिस्सों का अध्ययन जब हो जाता है, तब इसमें से हर प्रश्न के अंदर और प्रश्न पूछे जा सकते हैं। जैसे दूसरा प्रश्न था कि कोई व्यावहारिक बात यहाँ पर हम देखते हैं क्या? व्यावहारिक बात के बारे में जब हम प्रश्न पूछते हैं तब हम दो चार हिस्सों का जब अध्ययन कर लेते हैं तो उसके बाद और थोड़ा डिटेल में उसको पूछ सकते हैं कि ये जो भाग मैंने पढ़ा है, यदि ये व्यावहारिक जीवन के बारे में बोलता है तो बोने और काटने के बारे में कुछ बोलता है क्या? उदाहरण के लिए प्रभु का वचन कहता है कि तुम में से बहुत अधिक लोग शिक्षक ना बने, क्योंकि हम शिक्षक दुगनी सजा के योग्य ठहरेंगे। जिसका मतलब यह हुआ कि मैं यदि एक शिक्षक बन जाता हूँ, मैं यदि डिक्लेयर कर देता हूँ कि कन्वेंशन वगैरह में संदेश देने के लिए मैं उपलब्ध हूँ, और यदि मैं अपना काम गंभीरता से नहीं करता, मैं यदि लापरवाही बोता हूँ तो मुझे दुगनी सजा मिलेगी। तो बोने और काटने के बारे में कोई व्यावहारिक बात कही गई है क्या? ये हम देखें। उसी तरह से ये जो भाग हमने पढ़ा है, यहाँ परमेश्वर को आदर देने के बारे में कोई व्यावहारिक बात कही गई है क्या? प्रभु के वचन में कई भाग ऐसे हैं जहाँ पर यह बताया गया है कि लापरवाही से कोई शब्द हमारे मुँह से नहीं निकलना चाहिए। पुराने नियम में ही परमेश्वर ने याद दिला दिया था, तू प्रभु अपने परमेश्वर का नाम व्यर्थ ना लेना। तो व्यावहारिक सत्य जब हम उस हिस्से में ढूंढते हैं तो इस तरह से कई भागों का अध्ययन करने के बाद हम व्यावहारिक सत्य से संबंधित भी कई प्रश्न पूछ सकते हैं जो हमको और विषय स्पष्ट करके देगा। उसी तरह से यदि हम पूछते हैं कि ये जो भाग हम पढ़ रहे हैं यहाँ कोई प्रबोधन है क्या, कोई एग्जॉर्टेशन है क्या, तो तीन चार प्रभु के वचन के तीन चार हिस्सों के अध्ययन के बाद हम कुछ और डिटेल में पूछ सकते हैं और पूछना चाहिए। सी, किसी भी विषय का जब हम अध्ययन करते हैं तो जैसे जैसे हम एक्सपर्ट होते जाते हैं, दक्ष होते जाते हैं, वैसे वैसे हम और अधिक कार्य कर सकते हैं। ये बात मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं। तो इस भाग में कोई प्रबोधन है क्या? तीन चार हिस्सा जब हम स्टडी कर लेते हैं तो पांचवा जो प्रभु के वचन का हिस्सा आता है उसमें जब हम पूछते हैं कि इसमें कोई प्रबोधन है क्या, तो थोड़ा और डिटेल में पूछिए कि मनसा वाच्या कर्मणा हमारा जो जीवन है उसके बारे में कोई प्रबोधन है क्या? नीति वचन में एक स्टेटमेंट है कि जो लोग मृत्यु के लिए ले जाए जा रहे हैं उनको दौड़कर मृत्यु से बचाओ। उसके अगले पद में ये लिखा हुआ है, तुम ऐसा मत कहना कि मुझे मालूम नहीं था, क्योंकि जो मनों को तौलता है वो तुम्हारे मन को नहीं जानता क्या। जिसका मतलब यह है कि यदि मेरा कोई भाई या मेरी कोई बहन या इवन एक गैर मसीही व्यक्ति किसी न किसी कारण से मृत्यु की ओर अग्रसर हो रहा है, और मृत्यु प्रभु का वचन बहुत ब्रॉड सेंस में मृत्यु कहता है, या मृत्यु शब्द का उपयोग करता है यहाँ। मृत्यु की तरफ अग्रसर हो रहा है तो प्रभु का वचन नीति वचन में ये याद दिलाता है कि दौड़कर उसको बचा लो, आग से उनको बचा लो। और यदि तुम कहो कि मैं तो नहीं जानता था, तो जो प्रबोधन है यहाँ, वो अगले पद में वो प्रबोधन बहुत क्लियर है। मन को तोलने वाला नहीं जानता क्या कि तुम्हारे मन में क्या जा हो रहा है। इसका सर्वोत्तम उदाहरण है काइन और हाबेल। काइन जब अपने भाई की हत्या करके जा रहा था, प्रभु ने पूछा, तुम्हारा भाई कहाँ है? उसने तुरंत प्रभु को रूखा सा जवाब दिया, मैं अपने भाई का नौकर हूँ क्या, उसका रखवाला हूँ क्या, उसका जर खरीदा गुलाम हूँ क्या, जो मैं उसका वो कहाँ है क्या है इसका हिसाब रखूँ। परमेश्वर ने उसको क्या जवाब दिया? परमेश्वर ने कहा कि भूमि जिसने उसका रक्त पिया है वो तुम्हारे विरुद्ध गवाही दे रही है। और प्रभु ने यह भी कहा कि जिंदगी भर तुम भगोड़े रहोगे। प्रभु मन को देखते हैं, मन को जांचते हैं। और इस कारण जब हम प्रभु के वचन से एक पोर्शन पढ़ते हैं और उस पोर्शन को उससे के बारे में जब हम ये प्रश्न पूछते हैं कि यहाँ कोई एग्जॉर्टेशन है क्या, तो शुरू के दो तीन चार जो पैसेजेस जिसकी हम स्टडी करते हैं उसको तो जल्दी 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 जवाब लिखते चले जाइए, जिससे कि आपको प्रभु का वचन पढ़ने और डायरी में लिखने की आदत हो जाए। लेकिन जब एक तीन चार भाग हो जाए तो उसके बाद थोड़ा सा डिटेल में पूछिए, जिसमें पहला प्रश्न ये हो कि मनसा वाच्या कर्मणा यहाँ पर कोई प्रबोधन है क्या? एक और प्रश्न जो हम पूछ सकते हैं, मनुष्यों के साथ या परमेश्वर के साथ हमारे वर्तमान संबंध के बारे में या भविष्य के बारे में कोई प्रबोधन है क्या? रोमियो की पत्री जब कहती है जहाँ तक हो सके सभी के साथ शांति से रहो, तो यहाँ आपसी संबंध के बारे में कोई प्रबोधन है क्या? बिल्कुल है। तो इस तरह से आ, यहाँ पर कोई प्रबोधन है क्या, उसको और प्रश्नों की मदद से और स्पष्ट करने की कोशिश आ, करें। ये भी हम अपने आप से पूछ सकते हैं कि मनुष्यों के सामने मेरी गवाही के बारे में यहाँ कोई प्रबोधन है क्या? नए नियम में तो बहुत सारे प्रबोधन हैं। जब जहाँ ये याद दिलाया जाता है कि जो लोग किसी समय तुम्हारे आचरण आचरण की टीका टिप्पणी किया करते थे, वे तुम्हारे व्यवहार को देखकर परमेश्वर की महिमा करें। तो मनुष्यों के सामने हमारी गवाही के बारे में यह कोई प्रबोधन है क्या? स्वर्गदूतों के सामने हमारी गवाही के बारे में कोई प्रबोधन है क्या? बहनें इस बात को याद रखें, प्रभु का वचन ये स्पष्टतया कहता है कि बहनें सर पर आवरण डालें। किस कारण? स्वर्गदूतों के कारण। तो स्वर्गदूतों के सामने हमारी गवाही के बारे में वहाँ कोई प्रबोधन है क्या? बहनों के लिए प्रबोधन है। इस तरह से हम कोई प्रबोधन है क्या उसी एक प्रश्न को और अधिक डिटेल में पूछ सकते हैं। एक और चीज जो हमें बार-बार अपने आप से पूछनी चाहिए वो यह है कि एक विश्वासी के चारों तरफ जो सीमाएँ परमेश्वर ने बांधी हैं, उन सीमाओं के बारे में यहाँ पर कोई प्रबोधन है क्या? भजन पहला अध्याय पहला पद जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ एक सीमा है, दुष्टों की युक्ति के अनुसार नहीं चलना है, लेकिन सीमा वहाँ पर समाप्त नहीं हो जाती है। पापियों के मार्ग में नहीं खड़ा होना है, उपहासियों की मंडली में नहीं बैठना है। ये एक सीमा है जो प्रभु ने बांधी है। व्यावहारिक जीवन के बारे में एक प्रबोधन है कि मेरे बच्चे ऐसा मत करो, उस सीमा के बाहर रहो, उस सीमा के अंदर रहो, उसको तोड़ के बाहर मत जाओ। इस तरह से बहुत सारी बातें पूछी जा सकती हैं। वांटेड और अनवांटेड रिलेशंस, सही और गलत रिश्तों के बारे में यहाँ पर कोई प्रबोधन है क्या? जब प्रभु का वचन कहता है सावधान रहो, अविश्वासियों के समान, अविश्वासियों के साथ असमान जुए में मत जुतो, तो वहाँ पर प्रबोधन है क्या? प्रबोधन है। किस तरह का रिश्ता एक मसीही के लिए उपयुक्त है और किस तरह का रिश्ता उसके लिए अनुपयुक्त है, उसके बारे में वहाँ पर प्रबोधन है। इस तरह से जो मुख्य प्रश्न मैंने आपको बताए थे, कुछ समय के बाद उन मुख्य प्रश्नों से संबंधित और भी बहुत सारे डिटेल्ड प्रश्न हैं जो आपको पूछने चाहिए। मैं फिर से आपको याद दिला दूँ, प्रभु का वचन जब हम पढ़कर स्वयं अध्ययन करने की कोशिश करते हैं तो कुछ मुख्य प्रश्न हैं। पहला, यहाँ पर कोई शाश्वत सत्य है क्या? दूसरा, अनुभव संबंधित कोई सत्य है क्या? तीसरा, कोई प्रबोधन है क्या? चौथा, कोई चेतावनी है क्या? ये चार प्रश्न के अलावा और भी बहुत सारे प्रश्न हैं, लेकिन यदि ये चार हम पूछने लगे तो प्रभु का वचन इतना स्पष्ट हो जाएगा कि कुछ आ, आ, क्या कहना चाहिए, कुछ आ, हम सोच नहीं सकते। लेकिन जैसा मैंने बताया, हर चीज आदत पड़ने में देर लगती है। मैंने आपको इसके पहले ये बात बताई थी, बचपन में जब मैं टाइपिस्ट लोगों को, आजकल तो टाइपराइटर ही गायब हो गए हैं, टाइपिस्ट लोगों को हवा की गति से मैं टाइप करते हुए देखता था तो बड़ा अच्छा लगता था। मेरी बहुत इच्छा थी कि मैं भी उसी तरह से द्रुत गति से टाइप करूँ। आठवीं में जब मैं था तब पापा ने मुझे सामने वाले टाइपिंग इंस्टीट्यूट में ले जाके भर्ती कर दिया। मेरे साथ परेशानी क्या थी कि शुरू के पाठ सीखने के पहले ही मैं उन लोगों के समान स्पीड से टाइप करना चाहता था और हर बार मैं ये करता था, हर बार सारे के सारे कीज एक दूसरे से उलझ जाते थे। कुछ दिन के बाद टाइप इंस्टीट्यूट का जो मालिक है उसने सर पीट लिया, पापा से कहा कि इस बच्चे को ले जाओ यहाँ से, मैं कीज जो आपस में उलझ जाती हैं उनको स्ट्रेट कर करके मैं हैरान हो गया हूँ। पापा ने मुझे वहाँ से हटा दिया। इसके बहुत सालों के बाद जब मैं एमएससी में पढ़ता था तब इस बात को मैं समझ गया कि क्रमबद्ध तरीके से सीखे बिना कुछ नहीं हो सकता। तब टाइप सीखने की इच्छा थी, फिर से टाइप सीखने के लिए गया, सिस्टमैटिकली सीखा। मेरी एक दीदी, आज दीदी ने लॉगिन किया है जे जे वी नाम से, मैं कभी नहीं भूल सकता, मुझे उन्होंने स्पॉन्सर किया था इस, इसके लिए। परिणाम क्या हुआ? सिस्टमैटिकली, अब तक मैं सुधर गया था, सिस्टमैटिकली मैंने टाइप सीखा। उसका परिणाम क्या है? आज जब मैं कंप्यूटर कीबोर्ड के सामने बैठता हूँ तो हवा की गति से मेरी उंगलियाँ चलती हैं।
तो आठवीं में जब मैं गया उसमें और एमएससी में जब मैं पढ़ता था उसमें क्या फ़र्क है? फ़र्क यह है कि एमएससी में मुझे अकल आ गई थी और मैं समझ गया था कि शुरू के लेसन सीखे बिना तुम जो है आगे उड़ोगे तो ना तो शुरू का लेसन रहेगा ना आगे का रहेगा। मतलब आधी को छोड़ के पूरी के पीछे जाओगे तुम ना आधा रहेगा ना पूरा। इसको समझ कर मैंने सीखा। उसी तरह से जब हम प्रभु के वचन का अध्ययन करते हैं तो शुरू शुरू में सिर्फ़ ये चार प्रश्न पूछें, लेकिन जब प्रभु के वचन से चार छह पाठ जब हम पढ़ लेते हैं, उसके बाद फिर हम हर एक प्रश्न से संबंधित जो डिटेल्ड प्रश्न है उनको भी पूछना शुरू करें। इन सबको नोट करते चले जाएँ। जब हम इस तरह से क्रमबद्ध तरीके से नोट करते चले जाएँगे, मैं यकीन दिलाना चाहता हूँ मेरे प्रिय भाई, मेरी प्रिय बहन, दो या तीन साल में आपको ताज्जुब होगा कि बाप रे, इतनी दूरी मैंने कवर कर ली। उसके साथ साथ यदि आपको कभी भी किसी भी विषय पर संदेश देने के लिए बोला जाता है तो आपके पास पर्याप्त सामग्री होगी। मैं अपनी गवाही आपके साथ आखिर में शेयर करना चाहता हूँ। मेरी ये आदत जब मैं नाइन्थ में पढ़ता था, लगभग उसके पहले आदत हो गई थी कि कोई भी प्रकाश मिलता था उसको नोट कर लेता था। डायरी वायरी उस उस जमाने में बहुत महँगी पड़ती थी, इवन पेपर बहुत महँगा पड़ता था, लेकिन नोट करता जाता था, करता जाता था। आज स्थिति यह है कि इतने सालों में मैंने जो लिखा है वो अपने आप में हजारों पन्ने हो गए हैं। किसी भी विषय पर मैंने जो लिखा है उसको एक साथ इकट्ठा करूँ तो ताज्जुब होता है कि इतने सालों में इतना हो गया। पिछले दिनों मैं उत्पत्ति के ऊपर एक कमेंट्री लिखने की सोच रहा था, तो मैंने सारे पेपर्स खंगाले कि उसमें उत्पत्ति के ऊपर मैंने क्या लिखा है, सब जो मैंने कलेक्ट करके देखा तो कम से कम सौ दो सौ पन्ने सिर्फ उत्पत्ति के ऊपर इन सालों में लिखे हुए मेरे पास हो गए हैं। जिसका मतलब यह है कि जब मैं लिखना शुरू करूँगा तब पिछले चालीस या पचास सालों में उत्पत्ति के ऊपर प्रभु ने मुझे जो प्रकाश दिया है वो प्रकाश मेरी मदद करेगा कि मैं उत्पत्ति की कमेंट्री और अधिक सरल और स्पष्ट और व्यावहारिक तरीके से लिख सकूँ।
तो ये टेस्टमनी मैंने इसलिए शेयर की, यहाँ पर जो लोग हैं जिन्होंने ऑलरेडी डायरी में लिखना शुरू किया है, मैं ये बात याद दिलाना चाहता हूँ, जब मैं टाइपिंग के लिए गया था, तब जो मूर्खता मैंने की, ऐसा ना करें। आप एक आरंभिक विद्यार्थी हैं, आरंभ में ही रहें। शुरू के जो स्टेप्स हैं एक एक करके उनको करते रहें। समय जब आएगा, तब आप जिस तरह से टाइप करने वाले की उंगलियों में हवा आ जाती है और वो हवा की गति से टाइप करने लगता है, उसी तरह से आपकी स्थिति हो जाएगी। यकीन मानिए, मैंने एक अनुरोध किया था पिछले हफ़्ते और वो अनुरोध ये अनुरोध ये था कि उड़ाऊ पुत्र की जो कहानी है, उसका विश्लेषण इन प्रश्नों के आधार पर करें और नोट कर लें। प्रभु आपकी मदद करें कि इन सब कार्यों को आप कर सकें और यह आपके आत्मिक जीवन के लिए बहुत अधिक अनुग्रह का कारण बने। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।